नमस्ते फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है। ये वीडियो स्पेसिफिकली उन हमारे यंगर्स साथियों के लिए है जो अभी आईबीएस पीओ का एग्जाम, मेन एग्जाम दिए हैं और ये मेन एग्जाम 26 नवंबर को हो गया and they are waiting for their results and also they are ready to crack the interview. और उसके बाद से ये कट ऑफ आने लगा कि एग्जाम में कट ऑफ कितना आएगा और हमारे वो साथी इंतज़ार कर रहे हैं कि क्या वो क्वालिफाई कर पाएंगे और उनका पेपर कैसा हुआ है। फ्रेंड्स, इस बात को प्रेडिक्ट करना मुश्किल है कि कट ऑफ डेट क्या होगा, लेकिन पास्ट स्कोर्स क्या था, पास्ट कट ऑफ डेट क्या था, वैकेंसी क्या थी, उसके ऊपर इस बात का हम एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि Expected -Cutoff क्या होना चाहिए। वैसे तो डिफरेंट कोचिंग इंस्टीट्यूट द्वारा ये बार-बार बताया जा रहा है कि क्या होगा। मैंने भी आपके लिए एक एग्जम्पशन दिया है। जैसा कि आप देखते हैं कि 19, 20, 21, 22 में वैकेंसी के हिसाब से 2022 में वैकेंसी 8485, यानी कि जस्ट लगभग डबल 2019 के, और इतनी वैकेंसी कभी नहीं आई थी। और एक बात और बताएं, जब वैकेंसी ज़्यादा होती है, कैंडिडेट्स ज़्यादा होते हैं, तो नेचुरली पेपर थोड़ा टफ होता है। आपको याद होगा कि जो जैसा कि हमें भी फीडबैक मिला है कि इस बार एग्जाम में जो पेपर का पैटर्न था वो थोड़ा डिफिकल्ट था। इंग्लिश आप में स्पेसिफिकली अर्थ में, जो मैथमेटिक्स का पोर्शन था, डाटा एनालिसिस का पोर्शन था, वो लगा है कि बहुत कठिन है और उस हिसाब से कट ऑफ का प्रेडिक्शन हो जाता है कि वैकेंसी कितनी है, पेपर का पैटर्न क्या था। और आप ये देखिए 19 बाई 20 21 का अगर लास्ट कट ऑफ देखें हम, ओवरऑल सेक्शनल वाइज नहीं ओवरऑल, तो जनरल का 21 में 80.75 था और 20 में 83.5 था एंड 2019 में 71.25 था। लेकिन जो एग्जाम का पैटर्न रहा है, फीडबैक रहा है, उसके हिसाब से इतना जाना मुश्किल है, इतना कट ऑफ नहीं होने की संभावना है। और उसी तरह से ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस का जो पैटर्न रहा है वो हायर साइड में रहा है, लेकिन चूंकि पेपर डिफिकल्ट है इसीलिए ये एक्सपेक्टेशन है कि इस बार का कट ऑफ थोड़ा लो जाना चाहिए। ओवरऑल जो मैंने एक Expected -Cutoff figure बनाया है उसके हिसाब से जनरल का 61 टू 66 के बीच में मार्क्स आना चाहिए। This mark is the out of 225। OBC के लिए 49 टू 54, एससी कैंडिडेट के लिए 46 टू 51, एसटी कैंडिडेट के लिए 40 टू 47 एंड ईडब्ल्यूएस के लिए 55 to 60। And these are the only assumption. अगर आपको लगता है कि आपका पेपर इस हिसाब से ठीक हुआ है तो आप रेडी हो जाइए, यू विल बी क्वालिफाइड। और एक चीज, अगर आपको जरा भी ये निश्चितता है कि आप क्वालिफाई करेंगे तो आप समय ना बर्बाद करके अपने इंटरव्यू की तैयारी करिए, क्योंकि इंटरव्यू में काफ़ी सब्जेक्ट्स होते हैं। सब्जेक्ट इस सेंस में कि उसका कोई और पोर या कोई ऐसा लिमिटेड सब्जेक्ट्स नहीं होता जहां से आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा। वो जनरल स्टडी से भी हो सकता है, बैंकिंग से भी हो सकता है, इकोनॉमिक्स से भी हो सकता है, हिस्ट्री से भी हो सकता है, ज्योग्राफी से हो सकता है। It depends upon the member of the board. So इसकी तैयारी करिए। और अगर आपको लगता है कि आप अपने सेल्फ प्रिपेयर नहीं कर सकते हैं तो you take the help of the mock interview of the any coaching institute जिसे आप आपके उचित समझते हो। क्योंकि अगर रिटन क्वालिफाई कर गए तो कोशिश करिए कि इंटरव्यू में किसी भी प्रकार की कोई कमी न रहे, क्योंकि अपॉर्चुनिटी बार-बार नहीं आती है। ये जरूरी नहीं है कि इस बार अगर आप क्वालिफाई करते हैं तो नेक्स्ट टाइम भी आप क्वालिफाई कर पाएंगे। सो, ये थिंक करिए कि अगर आप क्वालिफाई करते हैं तो this is your last chance and be ready to crack the interview. और आपको सिलेक्शन लेना है और किसी बैंक में as a probationary officer join करना है। मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट, कॉन्ग्रेचुलेसन। अगर आपको लगता है कि इस सब्जेक्ट पे मेरे और वीडियो की जरूरत है तो काइंडली आप हमें इन्फॉर्म कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। इंटरव्यू के लिए कोई हेल्प चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। ये सारी बातें मैं अपने बैंकिंग एक्सपीरियंस के आधार पे आपको बता रहा हूं। थैंक यू, नमस्कार।